नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के सामने हाफ ईयरली एग्जाम कक्षा दस विज्ञान का कॉलेज का आया हुआ पेपर लेकर के आ चुका हूँ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, पूरा पेपर देख करके जाइएगा, एक एक प्रश्न को मैं बहुत अच्छे से हल कराऊंगा। और ये कॉलेज का आया हुआ पेपर है दोस्तों, बहुत ज़्यादा वायरल पेपर है, बहुत ज़्यादा जिलों में ये आ रहा है। तो चलिए दोस्तों इस पूरे पेपर का हम सॉल्यूशन कर लेते हैं, एक एक प्रश्न को अच्छे से समझ लेते हैं, है ना। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिएगा पूर्णांक आपको सत्तर का दिया गया है, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट दिए गए हैं। निर्देश पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रश्न पत्र दो खंडों, खंड आ तथा खंड बा में विभक्त है, ठीक है। कक्षा दस विषय विज्ञान 2024-25 का एकदम न्यू मॉडल पेपर, एकदम नया प्रश्न पत्र है आया हुआ, ठीक है। देखिए खंड आ बहुविकल्पीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं आपके, थोड़ा मैं जूम कर दूं आपको क्लियर दिखने लगे। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है आप सभी के सामने, किसी वस्तु का वास्तविक एवं बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए उसे अवतल दर्पण की किस स्थिति में रखना होगा। आपसे ये पूछ रहे हैं कि एक अवतल दर्पण है और उससे हमें बड़ा प्रतिबिंब बनाना है और वास्तविक भी बनाना है, तो हमें उसको कहाँ रखना होगा। तो वक्रता केंद्र सी पर रखेंगे तो समान साइज का बनेगा, दर्पण के ध्रुव पी पर रखेंगे और यहाँ पे देखें केंद्र और फोकस एफ के बीच, और चौथा ऑप्शन है ध्रुव और फोकस के बीच। तो यहाँ पे देखिएगा, अब यहाँ पे प्रतिबिंब वास्तविक भी होना चाहिए, शर्त क्या है, प्रतिबिंब आपका वास्तविक भी होना चाहिए और बड़ा भी होना चाहिए। तो एक ऐसी स्थिति अगर हम ध्रुव और फोकस के बीच रखते हैं तो प्रतिबिंब हमारा आभासी बनेगा, इसलिए हमारा ऑप्शन डी तो होगा नहीं, हमारा एक ही ऑप्शन सही होगा, केंद्र और फोकस के बीच, है ना। तो ऑप्शन सी होगा, यही जो है प्रतिबिंब जो है बड़ा बनेगा और वास्तविक एवं उल्टा भी बनेगा, तो ऑप्शन सी पे आप लोग लगाएंगे, ठीक है। दूसरा है दोस्तों, किसी लेंस की क्षमता की इकाई क्या होती है। तो पहला ऑप्शन है मीटर, गलत बात है। दूसरा प्रति मीटर, गलत बात। तीसरा मीटर प्रति सेकंड, गलत बात। डायोप्टर, डायोप्टर एकदम करेक्ट आंसर है। अगला है, एक श्वेत प्रकाश किरण जब किसी कांच के प्रिज्म से गुजरती है तब उसके रंगों में अलग विक्षेपण होता है, अलग-अलग विक्षेपण होता है। सबसे अधिक विचलन किस रंग का होगा। तो देखिए श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो उसमें सबसे अधिक विचलन होता है दोस्तों बैंगनी रंग का, ठीक है। तो ऑप्शन डी पे आप टिक करेंगे। अगला है, सूर्य श्वेताभ प्रतीत होता है, ध्यान देना रक्ताभ नहीं है, श्वेताभ लिखा गया है। तो सूर्य श्वेताभ कब प्रतीत होता है, यानी सफ़ेद सफ़ेद हमें सूर्य कब दिखता है, तो दोपहर के समय दिखता है। ऑप्शन सी पे आप टिक करेंगे, ना कि आप सूर्यास्त के समय पे नहीं लगाएंगे, क्योंकि सूर्यास्त के समय पे सूर्य हमें रक्ताभ दिखाई देता है। श्वेताभ पूछा जा रहा है तो दोपहर के समय पे आप टिक करेंगे। अगला है, किसी विद्युत चालक का प्रतिरोध निम्नलिखित में से किस बात पर निर्भर नहीं करता। तो किसी चालक का प्रतिरोध जो है चालक की लंबाई पर भी निर्भर करता है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर भी निर्भर करता है और चालक के पदार्थ के घनत्व पर भी निर्भर करता है। तो चालक के आकार पर निर्भर नहीं करता, इसको आप लोग क्या कर देंगे, सही कर देंगे, यही आपका आंसर है। अगला है, कब चार विद्युत चालकों का समायोजन बनाने पर उनका परिणामी प्रतिरोध न्यूनतम होगा? यानी चार विद्युत चालकों को हमें कैसे संयोजित करें कि उनका परिणामी प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध जो है हमें कम से कम मिले, न्यूनतम मिले। तो भाई देखो, कम से कम अगर आपको प्राप्त करना है तो सभी को पार्श्व क्रम में जोड़ दो। सबसे अच्छा ऑप्शन है कि सभी को समांतर क्रम में जोड़ दो, सबसे कम आपको तुल्य प्रतिरोध मिलेगा, है ना। तो आपका ऑप्शन ए एकदम करेक्ट है। चलते हैं दोस्तों पेपर के अगले पार्ट पे, ठीक है, ध्यान से देखते रहिएगा। और अभी तक कई लोग लाइक नहीं किए हैं तो लाइक शेयर भी करते जाना दोस्तों। देखिए सातवां प्रश्न है, एक विद्युत धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किस नियम की सहायता लेते हैं। देखिए एक विद्युत धारावाही चालक है और उसकी हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालना है तो उसको हम ऐसे हाथों में पकड़ते हैं ना, ऐसे किसी चालक को, यानी कि दाएँ हाथ के अंगूठे का नियम लगता है, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम इसी को कहते हैं। तो दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम आपका सही है, बाकी सारे ऑप्शन गलत हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखते हैं अगला, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस निकालती है? तो करेक्ट आंसर है दोस्तों एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम जो है ये जैसे ही जल के साथ क्रिया करेगी तो आपको हाइड्रोजन गैस देगी, ठीक है। अब देखिए नौवां प्रश्न है, निम्न में से एल्कीन है। एल्कीन पूछा जा रहा है यानी डबल बॉन्ड वाला पूछा जा रहा है। एल्केन में देखिए सिंगल बॉन्ड होता है, एल्काइन में आपका ट्रिपल बॉन्ड होता है और एल्कीन में आपका डबल बॉन्ड होता है। इसमें ट्रिपल है तो ये तो होगा नहीं, इसमें सिंगल है तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आपका ये वाला एकदम करेक्ट है, ये आपका एल्कीन है, ठीक है। अगला देखिए, एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो उसका पीएच मान संभव है। यानी विलयन देखिएगा लाल लिटमस को नीला कर रहा है तो लाल लिटमस को नीला करता है कौन? क्षारीय विलयन। तो जो क्षारीय विलयन होता है उसका पीएच मान कहाँ से कहाँ तक होता है? सात से लेके चौदह तक। तो आपका सात से चौदह के बीच होना चाहिए, तो आठ आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब देखिए अगला, क्लोरीन के अणु में आबंध पाया जाता है। तो क्लोरीन का अणु जो है यानी सी एल टू जो है, इसमें कैसा आबंध पाया जाता है? तो इसमें आयनिक आबंध है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। अगला है, जल को जीवाणु रहित बनाने में उपयोगी पदार्थ क्या होता है? तो जल को जीवाणु रहित बनाने में दोस्तों उपयोग होता है ब्लीचिंग पाउडर यानी विरंजक चूर्ण का। इसी को ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, ध्यान देना, ठीक है। चाहे ब्लीचिंग पाउडर लिखा रहे चाहे विरंजक चूर्ण, आपको ऑप्शन डी पे टिक करना है। जिन अभिक्रियाओं में आयनों के विनिमय से नए यौगिक बनते हैं, आयनों के विनिमय मतलब इधर उधर चेंज करने से, है ना, उन्हें क्या कहा जाता है, उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो एक ऐसी अभिक्रिया है प्रतिस्थापन अभिक्रिया। इसमें क्या होता है, आयनों का विनिमय होता है और नए यौगिक बनते हैं। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, पौधों में जाइलम का कार्य क्या होता है? तो जाइलम का काम होता है दोस्तों जल का वहन करना। तो ऑप्शन ए आपका एकदम करेक्ट है। जाइलम जल, जाइलम जल और फ्लोएम फल, तो फल माने भोजन, तो फ्लोएम जो है वो भोजन का वहन करता है और जाइलम जल का वहन करता है।
अगला देखिए, आनुवंशिकता के प्रयोग के लिए मेंडल ने निम्नलिखित में से कौन से पौधे का उपयोग किया? तो भैया मटर का उपयोग किया था, टमाटर नहीं उपयोग करना है, ठीक है, मटर पे आप टिक करेंगे। अब देखते हैं सोलहवां प्रश्न। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास शेयर कर देना। देखिए, निम्नलिखित में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो अंडाशय भी है और गर्भाशय भी है, डिंब वाहिनी भी है, शुक्रवाहिका नहीं है, यानी आपका सही आंसर अंडा ये शुक्रवाहिका है, ये पुरुष जनन तंत्र का भाग है। अगला देखिए, स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? कार्बन डाइऑक्साइड की भी आवश्यकता है, क्लोरोफिल की भी और सूर्य का प्रकाश की, तो इनमें से सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, समजात अंगों का उदाहरण क्या है? तो हमारे हाथ तथा हाथ, हमारे दांत तथा हाथी के दांत गलत बात, इनमें से सभी गलत बात, आलू एवं घास के ऊपर भूस्तारी गलत बात, हमारा हाथ तथा कुत्ते का अग्रपाद, ये आपका एकदम करेक्ट है, ठीक है। अठारह का ऑप्शन ए आपका सही है। उन्नीसवां प्रश्न देखिए, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है? पहला ऑप्शन है अग्र मस्तिष्क, दूसरा मध्य मस्तिष्क, तीसरा अनुमस्तिष्क, चौथा ये सभी। तो करेक्ट आंसर है अनुमस्तिष्क, ठीक है, आपका ऑप्शन सी एकदम सही है, अनुमस्तिष्क। बीसवां प्रश्न है, प्राकृतिक वर्णवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो वर्णवाद का प्रतिपादन किया है डार्विन ने, ठीक है, तो ऑप्शन बी पे आप टिक करेंगे। अब देखिएगा खंड बा आप सभी का यहाँ से स्टार्ट होता है, वर्णनात्मक प्रश्न, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन। पहला प्रश्न है, एक अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए जब उसकी त्रिज्या आपको दे दी गई है। पहला माइनस का 150 सेंटीमीटर, दूसरा माइनस का 250 सेंटीमीटर। इसको लगाने का तरीका ये है, सबसे पहले इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो, सेंटीमीटर से इसको मीटर में ले जाओ, फिर P बराबर क्या होता है वन बाई एफ, इस फार्मूले में रख दो, आपको तुरंत इसकी जो है आपको इसका तुरंत इसकी क्षमता मिल जाएगी, ठीक है। लेंस की क्षमता P बराबर वन बाई एफ, इसको मीटर में कन्वर्ट करने के बाद वन बटे एफ की जो वैल्यू आए उसको यहाँ पे लिख देना है, तुरंत आंसर मिल जाएगा। अगला है देखिए, नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है, इसको आप लोग तैयार कर लीजिए, अभी तक नहीं करे हैं तो बोर्ड एग्जाम नज़दीक है, जल्दी से पढ़ लो, ये सब आएगा, ठीक है। बी नंबर देखिए, किसी निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का दूर बिंदु नेत्र के सामने 80 सेंटीमीटर दूरी पर है, ठीक है। इस दोष को संशोधित करने के लिए आवश्यक लेंस की प्रकृति क्या होगी। अगला प्रश्न है देखिए, ओम का नियम क्या है, किसी चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है, ठीक है। तीसरे का बी नंबर प्रश्न है, 250 वोल्ट 5 एम्पियर फ्यूज वाले परिपथ में 25 वाट के कितने बल्ब जलाए जा सकते हैं। देखिए ये अभी मैं इस वीडियो में इन प्रश्नों को हल नहीं कराऊंगा, आप कहेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा और इन सारे वर्णनात्मक प्रश्नों को हल करा दूंगा। इसके लिए आप सभी को वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और कमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, दोस्तों के पास शेयर करना है। देखिए वीडियो में लाइक टारगेट है, अगर आपने 50 लाइक पूरे करवा दिया, 50 लाइक अगर आपने पूरे करवा दिया तो मैं इसका जल्दी से जल्दी सॉल्यूशन करवा दूंगा, ठीक है।
अगला देखिए, दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती हैं, आपको बताना है। किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर आरोपित बल कब अधिकतम होता है। अगला है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है, आपको बताना है, ठीक है। अथवा में ये तीनों प्रश्न नहीं आते तो इसके बदले आप आगे के तीन प्रश्न कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देखें तो पहला है, फ्यूज तार विद्युत साधित्रों का बचाव किस प्रकार करता है, दो अंक का। अगला प्रश्न है, एक विद्युत बल्ब पर 250 वोल्ट और 200 वाट लिखा है, इसे 250 वोल्ट मेंस से जोड़ने पर बल्ब में कितनी अधिकतम धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। बल्ब के प्रतिरोध की भी गणना आपको करना है। आप लोग इसे हल करने की कोशिश कर सकते हैं, वीडियो को रोक करके प्रश्न का स्क्रीनशॉट लीजिए और कोशिश कीजिए, देखिए आपको आता है कि नहीं। पांचवा है, निम्नलिखित यौगिकों की संरचनाएं आपको चित्रित करना है। प्रोपेनल, टू मेथिल पेंटेनोइक अम्ल, प्रोपीन और टू मेथिल ब्यूटेनॉल टू का, ठीक है। ये चार हैं और चार अंक आपको दिलाएंगे, संरचनाएं बनाना है। छठवां प्रश्न, निम्नलिखित का कारण आपको बताना है। प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में क्यों किया जाता है। अगला प्रश्न है, खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए उन्हें नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है, ठीक है। ये दोनों प्रश्न आपको करने हैं, दो दो अंक के चार अंक आपको देंगे। अगला प्रश्न है, साबुन क्या होते हैं, साबुन की सफाई प्रक्रिया को समझाइए, साथ ही मिसेल का सचित्र वर्णन कीजिए। ये नहीं आता तो इसके अथवा में दूसरा प्रश्न आप सभी को दिया गया है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है। तन्यता एवं आघात वर्धिता पर, उपचयन एवं अपचयन पर, एस्टरीकरण अभिक्रिया पर। तीनों को आप करेंगे तो दो दो गुणे तीन यानी छः अंक आपको मिलेंगे। एक प्रश्न दो अंक का है, छः अंक आपको देगा। अगला प्रश्न है, मेंडल के नियम क्या हैं, आनुवंशिकता में उन नियमों के महत्व का उल्लेख कीजिएगा, चार अंक आपको मिलेंगे। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, जाइलम और फ्लोएम पर, तंत्रिका तंत्र पर, और दोनों दो दो अंक के हैं यानी चार अंक का ये भी प्रश्न है। अगला प्रश्न है, वन संरक्षण क्यों आवश्यक है, वर्णन कीजिएगा, चार अंक आपको देगा, लघु लघु उत्तरीय प्रश्न में आंसर देना है पचास शब्दों में। अगला है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है, वृक्काणु यानी नेफ्रॉन की संरचना पर और कायिक प्रवर्धन पर, दोनों पर। अथवा में आप इसको कर लीजिए, मानव आहार नाल का आरेख बनाइए और उसमें निम्नलिखित भागों को नामांकित कीजिए, मुख को, ग्रसिका को, आमाशय को और छोटी आंत को, यानी चित्र बनाने के नंबर हैं, इसमें छः अंक आपको मिलेंगे। तो ये रहा दोस्तों पूरा पेपर। आप सभी को अगर इसे हल करने की इच्छा है तो मैं इसका पीडीएफ आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है Learn With Rp, जा करके चैनल सर्च कीजिए, वहाँ पे इसकी पीडीएफ मैं दे दूंगा, वहाँ पर इसको जा करके हल कर लेना। अन्यथा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, मैं जल्दी ही पूरे पेपर का सॉल्यूशन करवा दूंगा।